हेलो फ्रेंड्स मैं अबिशक जोशी एलेक्रिकल इंजिनेर इन बिल्ला ग्रूप आफ कंपनीज दोस्तो आज हम लोग बात करेंगे कि किलोवेट से केवीए और केवीए से किलोवेट में कनवर्शन कैसे किया जाता है देखें देखने में तो यह टॉपिक बहुत सिंपल लगता है कि आपको बस किलोवेट से केवीए में ही तो कनवर्ट करना है या तो सिर्फ केवीए से किलोवेट में ही तो कनवर्शन करना है पर industries में practically जब इसके जरूरत पड़ती है तब आपको यह simple conversion यह simple calculation से याद नहीं हाते और यह भी एक fact है कि industries में normally हमें जिन चीजों के जवरत पड़ती है वो ऐसे simple चीजे ही होती है industries में भी आप ऐसे simple चीजे ही पूछी जाती है और industries में practically जो भी आप calculate करते हो जिस चीज के आप analysis करते हो उन सभी चीजों में इस तरीके के normal calculations, normal conversions ही आपके काम आते हैं तो दोस्तों बिना time waste के शुरू करते हैं देखिए इसके लिए आपको स्रिफ एक relation याद रखना है और वो relation है power factor से related आप स्रिफ इतना ध्यान में रखिए कि power factor का formula active power by apparent power होता है तो यहाँ पर active power को हम लोग kilowatt के form में लेंगे और apparent power को हम लोग kVA के form में लेंगे इसको आप अपने हिसाब से megawatt या MVA भी कर सकते हैं तो हमारा जो basic formula है वो है कि power factor equals to active power by apparent power यानि कि kilowatt upon kVA अब इससे आप kilowatt यानि कि active power का formula बना लीजिए जो की होगा kVA into power factor अब माल लीजिए एक equipment है एक random equipment है जिसकी rating आपको 10 kVA दी हुई है यह rating कुछ भी हो सकती है आपने just एक example ले रहे हैं और आपसे यह पूछा जाए कि अगर कोई equipment 10 kVA की rating का है तो वो उसके equivalent कितनी active power consume कर सकता है यानि कि अगर यह equipment 10 kVA की capacity का है और इसी को अगर मुझे active power के form में बोलना हो तो यह कितने kilowatt का power consume कर पाएगा यह अगर आपसे पूछा जाए तो आप simple इस जो kVA है यह जो 10 kVA आपको दिया है इसको power factor से multiply कर लीजिए अब मानली जी हम एक power factor ले लेते है 0.8 तो जब आप 10 को 0.8 से multiply करेंगे तो इसका जो answer है यह 8 kilowatt के around आएगा तो इससे outcomings यह है इससे आपको जो output मिला है जो ध्यान में रखने वाली चीज है वो यह है कि 10 kVA का जो equipment है उसको अगर हम लोग active power के point of view से बोले तो यह 8 kilowatt का ही power maximum ले सकता है तो इसलिए यह जो 10 kVA की rating है यह equivalent to 8 kilowatt होगी इस तरीके से आप apparent power को active power में convert करते हो तो दोस्तों अब आपको kVA calculate करना है kilowatt आपको दिया हुआ है कि एक motor है जो 10 kilowatt की है तो अब अगर हमें apparent power के point of view में बात करनी हो तो यह 10 kilowatt की motor maximum कितना kVA power load ले सकती है यह अगर आपको calculate करना है तो आप simple 10 को point 8 से divide कर दीजिए क्योंकि अगर आपको kVA calculate करना है तो आपको kilowatt को power factor से divide करना पड़ेगा तो जब आप 10 को point 8 से divide करेंगे तो यह around 12 kVA आएगा तो इससे हमें यह पता चला कि जो 10 kilowatt की motor है यह जो active power की rating हमें दी हुई है इसको जब हम लोग reactive power में convert करते हैं तो सबसे पहले तो हम लोग power factor से divide करेंगे और इससे आपको एक चीज यह भी ध्यान में रखनी चीए कि जब भी आप active power को apparent power में convert करते हो तो वो rating बढ़ जाती है और जब भी आप apparent power को active power में convert करते हो तो वो rating कम हो जाती है यह भी चीज आप ध्यान में रखेगा कि जब हमने kVA को kilowatt में convert किया था तो kVA से rating कम हो गई थी kilowatt में और जब हम active power से apparent power निकाल गए थे तो 10 kilowatt की motor 12 kVA के equivalent हो गई थी जब हमने apparent power के point of view से बात की थी तो calculation simple है पर इसमें जो 3-4 main points आपको ध्यान में रखने हैं आप उसको भी collect करते चाहिएगा क्योंकि यह simple सी चीज़े ही 2-3 अलग-अलग way में आपके सामने industries में practically भी भी आ सकती है तो दोस्तों यह basic topic अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे comment box में बताईएगा मैं आपसे मिलता हूं कल ऐसे एक interesting topic के साथ तब तक अपना ध्यान रखे गुडबाई